हेलो एवरीवन, मैं हूं चिराग एक और वीडियो के साथ। I hope आप सब अच्छे होंगे। देखिए, अकाउंट्स की वीडियो बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हुई मेरी, वैसे इतने व्यू नहीं आते हैं क्योंकि मैं रेगुलर अपडेटेड नहीं रहता हूं, लेकिन अब से रेगुलर अपडेटेड रहूँगा। तो पिछली वीडियो को प्यार देने के लिए thank you. इसी तरीके से आगे की वीडियो भी आप देखते रहना। तो देखिए, आज मैं लेके आया हूँ बीएसटी से रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो कि आपके आने वाले एग्जाम जो कि एटीन्थ को है उसके लिए आपकी हेल्प करेगा। तो देखिए, एक पीडीएफ है जिसमें आपका थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, जिसमें छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है, एक तरीके से बोल सकते हैं शॉर्ट नोट्स है रिवीजन के लिए। तो हर चैप्टर के हैं, देखो हर चैप्टर का कैसे, जैसे आपका चैप्टर वन दे रखा है नेचर एंड सिग्निफिकेंस, उसका टॉपिक वन, फिर उसके बाद आप देख सकते हो मेमोनिक्स भी है जिसको आप शॉर्ट में याद कर सकते हैं, फिर नेचर ऑफ मैनेजमेंट टॉपिक टू, फिर टॉपिक थ्री, फिर टॉपिक फोर, फिर उसके बाद आ जाएगा चैप्टर टू। चैप्टर टू आप जानते हो प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, फिर उसके टॉपिक दे रखे हैं, रिवीजन नोट्स शॉर्ट शॉर्ट में दे रखे हैं, उनके कीवर्ड्स भी दे रखे हैं, मेमोनिक्स भी दे रखे हैं। इस तरीके से मैंने ये सारी पीडीएफ आपको दे दी है, यानी सारे चैप्टर्स की है, आप रीड कर लेना। जो आपके कोर्स में नहीं है वो मत रीड करना, जैसे फाइनेंशियल मार्केट से रिलेटेड या कंट्रोलिंग का कुछ टॉपिक आपका हट गया है तो वो आप मत देखना। ओके, एक पीडीएफ तो ये है। पहली पीडीएफ जैसे आपने देख ली तो उसके बाद आप बोलते हो सर एमसीक्यूज क्वेश्चंस, तो कई बच्चों ने डेस्क वर्क नहीं ली होगी, तो उनके लिए उन्हें क्या करना है, देखो एक मैंने क्वेश्चन बैंक भी कवर करी है। ये वैसे गवर्नमेंट जो स्कूल्स के बच्चे हैं उनके लिए राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद, स्कूल शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार, इसने प्रश्न बैंक प्रोवाइड की है। कह रहे हैं से नो टू पासबुक। ओके, तो यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस दिख जाएंगे। एक बार मैं नीचे आ जाता हूँ। अब आप बोलोगे सर सारे ये हिंदी में है, ये सारे मार्क्स हो गए अस्सी मार्क्स के। अब ये चैप्टर वन हो गया, nature and significance of management या इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, इसमें एमसीक्यूज आ गए। अब ये सारे हिंदी में ही है। अब यहाँ दिक्कत किनको होती है, इंग्लिश वालों को। अब जिन जो जिनका हिंदी मीडियम है उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन जिनका इंग्लिश मीडियम है तो उनको क्या करना है, देखिए मैं एक शॉर्टकट की बता रहा हूँ, वहां से आप स्क्रीनशॉट ले लो, या अगर आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल से आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। तो जिसको भी आपको हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट करना है तो आप गूगल लेंस का यूज कर सकते हो। कैसे करना है, आपको क्या करना है, विंडो, विंडो का बटन आप जानते ही हो, अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर यूज कर रहे हो तो विंडो और प्रिंट स्क्रीन नाम से एक बटन होता है, कहीं पे भी आप देख लेना, पी आर टी मैं लिख देता हूँ, पी आर टी और एस सी इस नाम से होता है। तो विंडो का बटन और उसके साथ प्लस करके क्या करना है, नहीं विंडो दबा के रखना और प्रिंट स्क्रीन का, जिससे स्क्रीनशॉट आ जाएगा, नहीं तो यूट्यूब कर लेना, वहां पता चल जाएगा। फिर जैसे ही स्क्रीनशॉट जहां गया है जिस लोकेशन में, वहां से आपको क्या करना है, गूगल का यूज करना है। जैसे जनरली देखो मैं गूगल का यूज कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको देखो गूगल लेंस दिख रहा है, जहां पे लिख रहा है सर्च बाय इमेज, तो आप गूगल लेंस का यूज करोगे, अपलोड ए फाइल करोगे और अपलोड ए फाइल पे क्लिक करते ही एक मिनट, क्लिक करते ही देखो यहाँ पे आपका गैलरी का पार्ट आ जाएगा जहाँ स्क्रीनशॉट होंगे। जैसे ही आप कोई भी स्क्रीनशॉट सेलेक्ट करोगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये ओपन कर लिया, ओपन करते ही देखो आ रहा है सर्च, टेक्स्ट और ट्रांसलेट, तो आपको ट्रांसलेट पे क्लिक करना है और ये ऑटोमेटिकली क्या होगा, इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाएगा। इसमें से कुछ इंग्लिश आपको समझ में नहीं आएगी तो मेरा नंबर है, मैं आपको बता देता हूँ, वहां से आप देख लेना, यानी एक तरीके से मुझे व्हाट्सएप कर लेना, मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन दे दूंगा। ओके, और अगर आपको इसका मैराथन भी चाहिए कि सर एग्जाम में दिक्कत होगी तो संडे को मैं लाइव आ जाऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करने हैं, तब जाके ही मैं लाइव आ पाऊंगा। और चार से पाँच घंटे की वीडियो बनाऊंगा जिसमें क्या होगा, लाइव आके मैं सारे आपके जो भी डाउट्स है वो क्लियर करूंगा और सारे के सारे जो चैप्टर वाइज है वो कॉन्सेप्ट क्लियर करते जाऊंगा और एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो भी बताऊंगा, लेकिन वो मैं संडे को ही आ पाऊंगा, यानी एग्जाम से एक दिन पहले। तो ये पीडीएफ जो है मैं आपको जो दोनों दे रहा हूँ, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यानी आप चाहे देख सकते हो कि डिस्क्रिप्शन में जैसे ही जाओगे और क्लिक करोगे तो मेरे हिसाब से गूगल का पार्ट आपका ओपन हो जाएगा और वहां से आप क्या कर सकते हो, इसको डाउनलोड कर सकते हो। अगर नहीं भी कर पा रहे तो ये नंबर है मेरा seven zero one four zero four nine seven eight one, जो मैंने ऊपर भी लिख रखा है, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, मुझसे व्हाट्सएप पे मांग सकते हो। तो I hope आपको वीडियो, ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद भी मैं आपको सीए फाउंडेशन से रिलेटेड वीडियोस बहुत सारी प्रोवाइड करूंगा, सारा का सारा उसका कोर्स भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा अकाउंट्स, इको और लॉ से रिलेटेड। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो देखने के लिए thank you.